कप्चागी नेगे नाठा नाचुनौ हेलो एवरीवन नमस्ते आप सभी का मेरे इस चैनल लिव लाइव इत बनना में बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं पांच बहुत ही ज्यादा खूपसूरत और बहुत ही इजी प्लांटर्स और इन सभी प्लांटर्स को हम ब अगर इस तरह के वेश्ट माटेरियल होते ही हैं अगर इस तरह के टीन केन ना हो तो आप इसकी जगह पर पुरानी प्लास्टिक की बॉटल का भी रियूस कर सकते हैं तो चलिए बिना देरी की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आज के फर्स्ट यावाई के लिए मैं इस तरह की टीन केन ना हो तो आप मिल्कमेट का भी यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं इसके उपर एक लिए जैसो की अपलाई कर ले रही हूं और इसमें मैंने ड्रेने जोल पहले ही बना लिया था जिसे की एक्सेस वाटर रिमूव हो सके हम यहाँ पर इसे एक्रेलिक पेंट से पेंट करेंगे इसलिए पेंट करने से पहले हमें इसके उपर एक लिए जैसो की अपलाई करनी है तपी इसके पेंट इजीली क्र smokesकर सके तो इससे पेंट करने के लिए मैं यहाँ पर श्काय油 ब्लू कलर का यूज कर रही हूँ आप चाहें तो किसी भी पेंट से तो यहां पर देखे पेंट अच्छे से ड्राइ हो गया है तो अब हम इसमें बहुत ही ज्यादा सिंपल डिजाइन बनाएंगे और इस डिजाइन को बनाने के लिए मैं इस तरह के चोड़े ब्रश का यूज कर रही हूं हमें सिंपली इस प्रश को पेंट में डिप करना है और इसे इंडोर हो या आउटडोर रख सकते हैं पर अगर आप इसे आउटडोर रखते हैं तो इसके एक पूट वाटनिस जरूर अपलाई कर ले तो अब बढ़ते हमारे नेक्स प्लांटर की तरफ तो इसके उपर मैंने पहले ही जैसे अपलाई कर लिया है तो अब मैं यहां आप अगर यहां पर ग्लू गन का यूज नहीं करना चाहते तो आप यहां पर वाल पुट्टी के भी पतले-पतले रोल बनाकर इसके उपर ग्लू की हेल्प से स्टिक करके इस डिजाइन को बना सकते हैं तो इस तरह से इसे complete करने के बाद लगबग 5 मिनट के लिए इसे dry होने के लिए रख देंगे तो देखिए अच्छे से dry हो गया तो अब हम इसे paint कर लेंगे और paint करने के लिए मैं यहाँ पर black acrylic paint का यूज़ कर रही हूं आप इसे अपने according paint कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अच्छे से dry हो गया है तो अब हम इसे थोड़ा और highlight करेंगे तो मैं यहाँ पर finger tip की help से golden color का use करते हूँ इसे थोड़ा highlight कर ले रही हूं तो कुछ इस तरह से हमारा यह planter भी बनकर तयार हो गया है और इसे भी बनाना बहुत ही ज़्यादा easy है और आप में से कोई भी इसे बड़ी ही आसानी से बना सकता है तो next planter बनाने के लिए पहले ही इसके उपर जैसो के लिए रफ्लाइ करके थोड़ दी थी तो यहां फरoten जैसे माई प्लांटर को पेंट करने के लिए मैं यहां पर एक्वा ग्रीन कलर और गोल्डन येलो कलर का यूज़ कर रही हूँ तो इसे मैं कुछ इस तरह से पेंट कर रही हूँ तो कुछ इस तरह से मैंने इसे पेंट कर लिया है अब मैं यहां पर ब्लैक अक्रेलिक पेंट की हल्प से कुछ डिजाइन बना लूँगी यहां पर मैंने इसमें बहुत ही ज़्यादा सिंपल डिजाइन बनाया है थाकि आप इसे एजिली रिक्रियेट कर सकें या फिर चाहे तो आप अपने अक्वाडिंग इसमें कोई भी डिजाइन बना सकते हैं कें की चारो तरफ इस तरह की डिजाइन बनाने के बाद बीच में जो भी खाली जगा थी उसे में पेंट ब्रस की हल्प से ही इस तरह से डॉट्स लगाते हुए कंप्लीट कर लूँगी तो इस तरह से हमारा यह प्लांटर भी बनकर तयार हो गया है तो अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्श प्लांटर की तरफ तो इसके उपर में यूज करने वाली हूँ इस तरह की पर्ल स्टिकर लेस का और इस तरह की लेस आपको 20 रुपीज में आपकी लोकल शॉप में एजिली मिल जाएगी तो यहां पर मैं इस लेस को ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से श्टिक कर रही हूँ और सेम इसी तरह से थोड़ा गैप छोड़ते हुए हम नीचे की तरफ भी इसे श्टिक कर लेंगे और इस तरह की लेस में पहले से ही अदेसिव लगा होता है जिसके वज़े से यह इजिली किसी भी सर्फेस पर श्टिक हो जाते हैं तो इस तरह से इसे श्टिक करने की बाद हम इसे पेंट कर लेंगे तो अब मैं इसे पेंट कर लूँगी और पेंट करने के लिए कलर आप अपने एकोडिंग चूस कर सकते हैं आप चाहें तो यहां इसे एकरिलिक पेंट या फिर चाहें तो चॉक पेंट से भी पेंट कर सकते हैं चॉक पेंट से पेंट करने से यह देखने में बहुत ही ज़ तो इस तरह से मैंने इसे completely paint कर लिया है और अब ये अच्छे से dry हो गया है तो अब मेरे पास यहां पर कुछ wooden bits थे तो मैं इसके नीचे इस wooden bits को stick करूँगी तो इसे stick करने के लिए मैं यहां पर hot glue gun का use कर रही हूँ आप चाहें तो इसे किसी भी glue से stick कर सकते हैं तो कुछ इस तरह से हमारा ये planter बनकर तयार हो गया है और देखने में ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहा है इसे आप अपने home decor के लिए भी use कर सकते हैं देखने में ये बहुत ही ज्यादा सुन्दर लग रहा है तो अब हम बढ़ते हमारे last planter idea की तरफ तो इसे paint करने के लिए मैं यहाँ पर light pink color का use कर रही हूँ और ये देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है ये color आपको कैसा लग रहा है मुझे comment में जरूर बताईएगा आप चाहें तो इसे किसी भी color से paint कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि paint अच्छे से dry हो गया है तो अब मैं यहाँ पर white acrylic paint से इसमें कुछ design बना लूँगी इस प्लांटर की चारु तरफ कुछ इस तरह से लिए इस प्लांटर की चारु तरफ कुछ इस तरह से अच्छे माद की चाहरें इस तरह से डिजाइन बना लूँगी और यह डिजाइन देखने में बहुत ही ज्यादा खूब प्रूरत लग रहा है तो इस तरह से हमारा यह प्लांटर भी बनकर तयार हो गया तो फ्रेंट्स आज के पांचों प्लांटर आइडिया में से आपको कौन सा सबसे ज्यादा अच अच्छे और मज़ेदार वीडियो बनाती रहूं तो फ्रेंट्स आज का वीडियो तो यहीं तक था पर आगे आने वाले दिनों में आपकी इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा इस तरह के टीन कें प्लांटर आइडिया मैंने अ सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी या फिर आई बटन पर दे दूंगी आप चेक कर लीजिएगा